नमस्कार मित्रों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही सुंदर, बहुत ही बढ़िया स्टोरी आम्रपाली की कहानी। आम्रपाली को इतिहास की सबसे खूबसूरत महिला कहा जाता है। आम्रपाली की खूबसूरती की तुलना किसी भी चीज़ से नहीं की जा सकती है, लेकिन आम्रपाली की खूबसूरती ही उसके दुर्भाग्य की सबसे बड़ी वजह बनी। आम्रपाली को बहुत ही कम उम्र में राज्य के आदेश से वेश्या बनना पड़ा। वह शायद इतिहास की इकलौती ऐसी महिला थी जिसे ऐसी बदनसीबी झेलनी पड़ी। एक खूबसूरत लड़की को नगर वधू बनने और उसके बाद भिक्षुक बन जाने की यात्रा में इस युग में कई प्रसिद्ध लोगों के नाम आते हैं। आइए जानते हैं आम्रपाली की ट्रेजिक और दुख भरी कहानी। आम्रपाली इतिहास की बहुत ही खूबसूरत या सबसे खूबसूरत महिला थी। प्राचीन भारत में 500 ईसा पूर्व गणराज्य की राजधानी वैशाली में एक गरीब दंपति को आम के पेड़ के नीचे एक लड़की पड़ी हुई मिली। आम्रपाली के माता-पिता को का नाम तो इतिहास में नहीं मिलता, लेकिन आम के पेड़ के नीचे पड़ी रहने से ही इसका नाम आम्रपाली रख दिया गया। आम्रपाली अपने समय की सबसे खूबसूरत महिला थी। पाली ग्रंथों में उसके सौंदर्य का वर्णन मिलता है। आम्रपाली इतनी खूबसूरत थी कि नगर का हर पुरुष उससे विवाह करने के लिए ललायित था। पाली ग्रंथों के मुताबिक राज्य से लेकर व्यापारी हर कोई आम्रपाली को पाना चाहता था। आम्रपाली के लिए शादी के प्रस्तावों का ढेर लगा हुआ था। इतने सारे विवाह प्रस्तावों की वजह से आम्रपाली के माता-पिता बड़ी ही दुविधा में फंस गए थे। आम्रपाली के अपने तो कोई माता-पिता नहीं थे, लेकिन जिनको वह आम के पेड़ के नीचे मिली थी वही उसके माता-पिता थे। अगर आम्रपाली के लिए किसी एक को उसके माता-पिता चुनते तो नगर के बाकी पुरुष बहुत ही नाराज हो सकते थे और नगर में अशांति फैलने का डर था। वैशाली एक लोकतांत्रिक राजा था जिसकी अपनी एक सांसद भी थी। जब आम्रपाली की सौंदर्य और सभी बातों का पता सांसद के सदस्यों को चला तो उन्होंने इस मुद्दे पर चर्चा करने का फैसला किया और उन्होंने तय किया कि वैशाली राज्य की एकता और शांति के लिए सभी की खुशी भी बहुत ज़रूरी है, इसलिए आम्रपाली को नगर वधू बना दिया गया। आम्रपाली अब सभी की वधू थी, नगर के जितने भी पुरुष थे उनकी वधू बन गई। आम्रपाली पूरी नगर की दुल्हन बन गई जिसे हर कोई व्यक्ति प्यार कर सकता था। आम्रपाली को नगरवधू बनने से वैशाली के लोगों में खुशी की लहर चली गई, लेकिन इस तरह से आम्रपाली अपनी ही खूबसूरती का शिकार बन गई। आम्रपाली को जनपद कल्याण की उपाधि दी गई। यह खिताब सात साल के दिए, लिए दिया जाता था। इससे साम्राज्य की सबसे खूबसूरत और प्रतिभाशाली महिला को दिया जाता था। आम्रपाली को अपना महल मिला। उसे शारीरिक संबंध बनाने के लिए अपनी पार्टनर चुनने का भी अधिकार मिला। इसके बाद वह दरबार की नर्तकी भी बन गई। आम्रपाली और बिंबसार का इसके बाद वर्णन आता है। आम्रपाली और बिंबसार का चैप्टर इस प्रकार है। मगध के राजा बिंबसार वैशाली के साथ हमेशा ही शत्रुतापूर्वक रिश्ता रखते थे। जैसे में आम्रपाली से मिलने जाने के लिए उन्होंने दूसरा वेश बनाया ताकि उसे कोई पहचान ना पाए। बिंबसार खुद एक संगीतकार भी था। जब वह आम्रपाली से मिला तो दोनों एक दूसरे के प्यार में पड़ गए। आम्रपाली बिंबसार के बच्चे की माँ भी बनी। उसका बेटा आगे चलकर बौद्ध भिक्षुक बन गया। एक बार जब बिंबसार ने वैशाली पर आक्रमण किया तो उसने आम्रपाली के महल में ही शरण ली। उसी दौरान आम्रपाली को बिंबसार की असली पहचान का पता चला। आम्रपाली ने बिंबसार से युद्ध रोकने के लिए कहा। बिंबसार ने आम्रपाली की बात मान ली। बिंबसार ने आम्रपाली को मगध की महारानी बनने का प्रस्ताव भी दिया, लेकिन आम्रपाली ने उस प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया, क्योंकि वैशाली और मगध शत्रु थे। अगर आम्रपाली बिंबसार के प्रस्ताव को स्वीकार कर लेती तो शायद भयंकर युद्ध छिड़ जाता और हजारों लोग मर सकते थे। इसके बाद आता है आम्रपाली और अजात शत्रु का चैप्टर। बिंबसार का पुत्र अजात शत्रु था, वह भी आम्रपाली पर मोहित था। आम्रपाली भी उससे प्रेम करने लगी थी, लेकिन जब वैशाली के लोगों को पता चला तो उन्होंने आम्रपाली को जेल में डाल दिया। अजात शत्रु इस बात से इतना अधिक क्रोधित हो गया कि उसने वैशाली पर कहर बरसाया, युद्ध कर दिया और बहुत से लोगों की जान भी चली गई। जब इस बारे में आम्रपाली को पता चला तो वह बहुत दुखी हुई। वह अपने राज्य से बहुत प्यार करती थी और किसी भी कीमत पे वह अपने प्यार को पाना नहीं चाहती थी जिससे कि उसके राज्य पर संकट आए या कष्ट आए।
बड़े बड़े व्यापारी राजकुमार आम्रपाली पर मोहित थे। वहीं आम्रपाली एक बार एक बौद्ध भिक्षुक पर मोहित हो गई। आम्रपाली ने बौद्ध भिक्षुक को न केवल खाने पर आमंत्रित किया, बल्कि चार महीने के लिए अपने घर पर रहने का अनुरोध किया। बौद्ध भिक्षुक ने उत्तर दिया कि वह अपने गुरु बौद्ध की आज्ञा के बाद ही ऐसा कर सकता है। बुद्ध ने सबको हैरानी में डाल दिया और बौद्ध भिक्षुक को अनुमति दे दी। चार महीने बाद आम्रपाली बौद्ध भिक्षुक के साथ आई, बौद्ध के चरणों में गिर पड़ी। आम्रपाली ने जो कहा उसे सुनकर सब हैरान रह गए। आम्रपाली ने कहा, मैं आपसे बौद्ध भिक्षुक को मोहित नहीं कर पाई हूँ, लेकिन आध्यात्मिकता से जुड़ गई हूँ। अब मैं आध्यात्मिक की राह पर ही चलूँगी। और ऐसा कहकर वह भी भिक्षुक बन गई और बौद्ध धर्म को अपना लिया। इस प्रकार मित्रों, आम्रपाली की एक सच्ची कहानी आज हमने आपके साथ शेयर की। आम्रपाली खूबसूरती में तो बहुत ही खूबसूरत थी ही, लेकिन दिल से भी बहुत खूबसूरत थी और उसकी खूबसूरती ही उसके लिए अभिशाप बनी। इस प्रकार मित्रों, आम्रपाली की नगर वधू बनने की यह इतिहास की कहानी आज हमने आपके साथ शेयर की है। अगर आपको यह कहानी अच्छी लगी है, ऐसी ही और कहानी के लिए हमारी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक एंड कमेंट भी करें।